एक प्रेंड्स अब हम देखते हैं माइनर्स एंड को फेक्टर्स माइनर्स क्या होता है इस भी डिलेटेड़ दा आइथ फ्रो एन जे थ कॉलम्पासिंग थ्रो दा एलिमेंट ए आ जे एलिमेंट की ररस्पंडिंग देख रहे होते हैं तो हम आई भी रो को और जे भी कॉलम क को डिलीट कर देते हैं मैट्रिक्स में से देन दा डिटर्मेंट ऑफ दा स्क्वार मैट्रिक्स ऑफ और एन माइनस बन जब जो स्क्वार मैट्रिक्स बज़ता है क्योंकि यह क्रू एक कॉलम को डिलीट कर रहे हैं तो इसको जाद एन मैट्रिक्स जो बचेगा उसका जो डिट पूर्ट ःटने देसर मेत्रिक्स यह हमारे पास मैट्रिक्स है जो है रहीति बडियों है तक है लिए हमें इसकी जो row है जाने इस रो को ड्लीट करना होगा और इस कॉलम को इनको ड्लीट करने रबाद क्या बचेगा हमारी पास यह बचेगा ए son to a 32 प्छे ए वन थ्री कर दो इसका जो और उसी उसी में और में घिक्स जो है हमारे पास जो बच्चा वो बच्चा A12, A13, A31, A33 अब इसका जो determinant है फ्रेंट्स इसका determinant क्या हो ऐसे A22, A32, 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 A13 यह इसका माइनर्स होगा तो इस तरह से माइनर्स होता है अफ्रेंस को फेक्टर्स क्या होता है को फेक्टर्स में कुछ भी नहीं होता सर्फ माइनर्स होता है वो और लिवहाँ पे यह जोड जाता है A1, A1, A, J में multiply by minus 1 to the power I plus J I और J कोंसा? जो यह I, J जो element होता है उसका लग उसका I, J जैसे यह है हमारे पास इसका अगर हम co factor निकलना चाहे तो इसमें यहाँ पर minus 1 का multiply minus 1 की power I plus j and minus 1 2 plus 1 तो यह उसाएग minus 1 to the power 3 and minus 1 आ गया जाएगा तो इस तरह से उसको co factor निकल जाएगा और उसको Aijs Cijs से deload करते हैं जैसे यहाँ पर हमने निकाल के दिखाया भी है इसको यह हमारे पास तो इस तरह से co factor हम निकाल सकते हैं